Good morning students, I hope you all are good and healthy. Welcome back to the daily 10 to 50 minutes of current affair oriented classes. So आज हमारा है लेक्चर नंबर 4। कल हमने किया था लेक्चर नंबर 3। सो एक बार कल जो किया था उसकी रिवीजन कर लेते हैं, उसके बाद आज का लेक्चर स्टार्ट करते हैं। सो, कल हमने टॉपिक जो स्टार्ट किया था वो किया था स्पोर्ट्स। सो स्पोर्ट्स से रिलेटेड हमने कल क्या पढ़ा था, सबसे पहले आईपीएल के बारे में, आईपीएल क्या होता है, और आईपीएल से रिलेटेड मैंने आपको ये भी बोला था कि कमेंट ऑप्शन में लिखना है कि 2024 में ये कौन सा एडिशन आईपीएल का चला है, ठीक है। I hope आप सबने कमेंट्स किए हों, ठीक है। उसके बाद हमने देखा कि बेसिकली जैसे क्रिकेट की बात हमने पहले की कि क्रिकेट वर्ल्ड कप ऑस्ट्रेलिया जीती है, उसके बाद हमने देखा कि रग्बी वर्ल्ड कप के बारे में, रग्बी वर्ल्ड कप कौन जीता है, साउथ अफ्रीका। ऐसे ऐसे हम आगे बढ़े क्ला-, अपनी क्लास में। और लास्टली हमने ये भी पढ़ा कल में कि इंडिया यूथ गेम्स और इंडिया यूनिवर्सिटी गेम्स में क्या फ़र्क है और यूनिवर्सिटी गेम्स में कौन सी यूनिवर्सिटी जीती है। 2024 में चंडीगढ़ यूनिवर्सिटी और 2023 में पंजाब यूनिवर्सिटी, और सबसे पहला अवार्ड भी किसने जीता था, पंजाब यूनिवर्सिटी ने, ठीक है। सो ऐसे करके हमने कल की क्लास की और कल की क्लास में हमने स्पोर्ट्स से रिलेटेड न्यूज़ काफ़ी अच्छी कवर कर लिया। ऑल्दो आज की क्लास भी हमारी स्पोर्ट्स से रिलेटेड ही रहेंगे। स्पोर्ट्स की न्यूज़ इसलिए इंपॉर्टेंट है इतनी ज़्यादा क्योंकि आजकल एग्जाम्स में वो पूछी जा रही है, ठीक है। सो आज का लेक्चर नंबर 4 हमारा स्पोर्ट्स से रिलेटेड ही रहेगा। बट आज की क्लासेस में क्या चेंजेस होंगे कि आज की क्लास में हम न्यूज़ पढ़ेंगे स्पोर्ट्स से, स्पोर्ट्स को अपना हेडलाइन और बेस मानते हुए। जैसे कि सबसे पहले हम टेनिस की न्यूज़ कवर करेंगे जो टेनिस से रिलेटेड न्यूज़ होंगी, उसके बाद हम देखेंगे कि क्रिकेट से रिलेटेड क्या न्यूज़ है और फुटबॉल से रिलेटेड क्या न्यूज़ है। इन तीन स्पोर्ट्स को हम कैटेगराइज कैटेगराइज वे में करेंगे ताकि ये स्पोर्ट्स का टॉपिक हमारा जल्दी खत्म हो जाए, ठीक है। So let's start the class without mistake much more time. Yup, so जैसे कि कल क्रिकेट से रिलेटेड हमने बात की थी, सो क्रिकेट की बात की थी तो विराट कोहली जी को हमने लिया था कि अगर क्रिकेट की बात हो और किंग कोहली को ना ले तो बात सी नहीं बनी। ऐसी अगर टेनिस की बात हो और इनको ना ले तो बात सी नहीं बनती, क्योंकि ये इनका नाम मैं आपको बता दूं, अगर आपको टेनिस के बारे में इनका नाम ना पता हो, सो इनका नाम है नोवाक जोकोविच। सो ये एक टेनिस के बहुत ही महान प्लेयर हैं और इनके बारे में जो सबसे पहली न्यूज़ है, सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट न्यूज़ जो कि एग्जाम्स में रिफ्लेक्ट हो सकती है, क्योंकि इन्होंने अकेले ने जो सिंगल टाइटल्स होते हैं अकेले ने इन्होंने, इन्होंने अकेले ने यूएस, फ्रेंच प्लस ऑस्ट्रेलिया के ओपन टूर्नामेंट 2023 इस इन अकेले ने जीते हैं, ठीक है। तीन टूर्नामेंट, नाम सिर्फ एक। सो एग्जाम्स में ये भी आ सकता है कि यूएस ओपन टूर्नामेंट 2023 किसने जीता है, या फिर ये भी आ सकता है कि फ्रेंच ओपन टूर्नामेंट 2023 किसने जीता है, या फिर ऑस्ट्रेलिया ओपन टूर्नामेंट 2023 किसने जीता है। सो तीनों में से कोई भी क्वेश्चन क्यों ना आए, आंसर हमारा सिर्फ एक रहेगा, नोवाक जोकोविच। एक बंदा तीन कप अलग अलग, ठीक है। इनके नाम और भी बहुत ज़्यादा अवार्ड्स है, बट रिसेंट में न्यूज़ में यही है, सो जस्ट रिमेंबर इसी के बारे में याद रखो, ठीक है। सो यूएस कप भी, फ्रेंच भी और ऑस्ट्रेलियन ओपन टूर्नामेंट 2023 किन्होंने जीता, नोवाक जोकोविच ने। और अब एक चेंजेस इसमें क्या है कि 2023 में जो ऑस्ट्रेलिया वाला हुआ था ये दोबारा से अभी रिपीट हो गया है। जैसे कि ये हर साल के बेसिस पे होते हैं, जो यूएस वाला है वो इस साल शेड्यूल हुआ है I think जून में, और जो ये फ्रेंच वाला है ये शेड्यूल हुआ है मई में, नेक्स्ट मंथ में। सो इनके रिजल्ट्स तो बाद में आएंगे, पर इस साल वाला जो ऑस्ट्रेलियन ओपन कप है टूर्नामेंट ये हो चुका है, और इस साल जो 2024 वाला टूर्नामेंट था, ये 2024 वाला, ये, ये नोवैक ने नहीं जीता। सो आपको ये यहाँ पे दो नाम याद करने पड़ेंगे, ठीक है। सो 2023 में कौन विनर थे? नोवैक। और अभी जो 2024 का ये ऑस्ट्रेलिया का this Australian Open grand slam tournament हुआ है, इसमें जीते हैं जैनिक सिनर, इनका नाम है जैनिक सिनर, ठीक है। सो ये दो क्वेश्चंस हैं टेनिस से रिलेटेड, बहुत इंपॉर्टेंट है, इनको याद रखना, स्टार मार्क कर देता हूँ क्योंकि टेनिस से रिलेटेड इतनी ज़्यादा न्यूज़ आती नहीं है, और आती है तो बेसिकली ये एग्जाम्स में हाईलाइट होती है, तो ज़्यादातर इससे ही होते हैं, क्योंकि जैसे कि क्रिकेट में वर्ल्ड कप होता है ना, तो इनका ये बहुत ही बड़ा टूर्नामेंट है जो कि माना जाता है, राइट। सो थर्ड न्यूज़ में चलते हैं। Third news is related to the United Cup 2024। So United Cup 2024 किसने जी-, किसने जीत लिया है? जर्मनी ने। सो जर्मनी ने क्या जीत लिया है? यूनाइटेड कप 2024। कैसे भी आ सकता है कि यूनाइटेड कप 2024 किसने जीता है? सो सिंपल सा ऑप्शन है, चार ऑप्शन आएंगे, कहीं भी आ जाए, यूएसए, जर्मनी, इटली, किसने जीता है? जर्मनी ने जीता है। So Germany would be the right answer for you, right. So moving forward to the next slide. Tennis से रिलेटेड यही न्यूज़ थी इंपॉर्टेंट, ठीक है। सो टेनिस से रिलेटेड यही न्यूज़ थी, तीन इंपॉर्टेंट न्यूज़, राइट। अब ये आसान हो गया ना आपके लिए कि हाँ मैंने टेनिस से रिलेटेड तीन न्यूज़ पढ़ी थी और वो तीन न्यूज़ एक ही पीपीटी में है जो कि 2023 और 2024 से इंपॉर्टेंट न्यूज़ है, ठीक है। Now recent में आने वाले कोई भी अवार्ड्स हैं तो वो भी मैं कवर करता रहूंगा, राइट। सो अगले टॉपिक पर चलते हैं। अगली न्यूज़ है हमारी क्रिकेट से रिलेटेड। सो क्रिकेट से रिलेटेड क्या इंपॉर्टेंट न्यूज़ आती है हमारे पास, ठीक है। सो क्रिकेट से रिलेटेड हमने कल भी पढ़ा था, क्रिकेट से आईपीएल, क्योंकि क्रि-, क्रिकेट क्या है इंडिया में बहुत ही पॉपुलर है, स्पोर्ट्स माना जाता है क्रिकेट, ठीक है। सो क्रिकेट से रिलेटेड जो पहली हमारे पास न्यूज़ आती है वो आती है इंटरनेशनल स्टेडियम से रिलेटेड न्यूज़। सो स्टेडियम से रिलेटेड न्यूज़ क्या है हमारे पास यहाँ पे, ये है कि नरेंद्र मोदी जी ने अभी एक नया इंटरनेशनल स्टेडियम बन रहा है वाराणसी के अंदर। सो वाराणसी में जो वो इंटरनेशनल स्टेडियम बन रहा है उसकी जो थीम रखी गई है वो हमारे लॉर्ड शिवा पे रखी हुई है और ये मोदी जी ने इनागुरेट वहां पे कर दिया। सो पहली न्यूज़ यही आती है। अब ये एग्जाम्स में कैसे रिफ्लेक्ट हो सकता है? ये हो सकता है कि ये रिफ्लेक्ट ऐसे हो सकता है कि जो नरेंद्र मोदी ने, नरेंद्र मोदी जी ने अभी एक इनागुरेट किया है इंटरनेशनल स्टेडियम में जहां पे थीम लॉर्ड शिवा है, वो कौन सी स्टेट में इनागुरेट किया है? सो आंसर हमारा होगा वाराणसी। तो आपको क्वेश्चन इस तरीके से याद रखना, राइट। सो यहाँ पे हमारा आ गया ये वाराणसी और यहाँ पे थीम क्या थी? लॉर्ड शिवा थीम रखी गई थी, राइट। दूसरी न्यूज़ पे चलते हैं। दूसरी न्यूज़ आती है हमारे पास सचिन तेंदुलकर से रिलेटेड, ठीक है।
सचिन तेंदुलकर से रिलेटेड क्या न्यूज़ है? ये 2023 की न्यूज़ है। जब वर्ल्ड कप उस टाइम चला हुआ था उस टाइम की न्यूज़ थी ये कि सचिन तेंदुलकर, क्योंकि उनको गॉड ऑफ क्रिकेट बोला जाता है, उन पे बहुत ज़्यादा बुक्स भी लिखी हुई है। सचिन तेंदुलकर के एक स्टैचू बनाया है कहाँ पे? वानखेड़े स्टेडियम में। वानखेड़े स्टेडियम पे। अब वानखेड़े स्टेडियम कहाँ पे है? मुंबई में। वानखेड़े स्टेडियम है मुंबई में, M U M B A I, Mumbai. अब Wankhede stadium is in Mumbai, वहाँ पे स्टैचू बनाया है, ठीक है। सो सचिन का स्टैचू कहाँ पे लगाया है? वानखेड़े स्टेडियम में। आपको सिर्फ इतना याद रखना है। सचिन से रिलेटेड एक और न्यूज़ है हमारे पास यहाँ पे, फोर्थ नंबर न्यूज़ है सचिन जी से रिलेटेड। ये रिलेटेड क्या है कि जब हमारे 2023 में वर्ल्ड कप हो रहे थे, सो वर्ल्ड कप के दौरान, वर्ल्ड कप, उस वर्ल्ड कप के दौरान सचिन को ग्लोबल एम्बेसडर के रूप में जाना गया था। सो यहाँ पे दो न्यूज़ इंपॉर्टेंट आती है, जैसे कि हमने अपने सेकंड लेक्चर में किया था कि जो हमारे एम्बेसडर्स होते हैं इनकी न्यूज़ भी बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाती है, ठीक है। सो वैसे ही एम्बेसडर्स की न्यूज़ इंपॉर्टेंट हो जाती है, तो यहाँ पे तो सचिन जी को ग्लोबल एम्बेसडर माना गया है, सॉरी यहाँ पे बनाया गया है, ठीक है। सो किसमें सचिन को, सचिन, सचिन तेंदुलकर जी को ग्लोबल एम्बेसडर बनाया किसका? क्रिकेट ओडीआई 2023 में, जो अभी वर्ल्ड कप हुए हैं 2023 में, जिस वर्ल्ड कप के अंदर कौन जीता था? इस वर्ल्ड कप के अंदर ऑस्ट्रेलिया टीम जीती थी, और ऑस्ट्रेलिया का ये सिर्फ पहला मैच नहीं था, छह वर्ल्ड कप, पांच वर्ल्ड कप वो पहले भी जीत चुकी है, सिक्स टाइटल था किसका? ऑस्ट्रेलिया टीम का, राइट। अगर एक्टर पूछ लिया जाए आपसे कि वर्ल्ड कप से रिलेटेड 2023 में जो ओडीआई वर्ल्ड कप हुआ था 50 ओवर्स वाला, उस वर्ल्ड कप में जो एम्बेसडर थे, अगर एक्टर का पूछे तो शाहरुख खान थे एक्टर, एस आर के। एक्टर का पूछे सो एक्टर थे एस आर के, शाहरुख खान, एक्टर थे शाहरुख खान एस आर के, और क्रिकेटर थे सचिन, राइट। उसके बाद हम चलते हैं इस पेज की थर्ड न्यूज़ पे, जिसका नाम है हॉल ऑफ फेम। हॉल ऑफ फेम क्या होता है? जैसे कि बहुत ही इंपॉर्टेंट क्रिकेटर्स होते हैं हमारे, हिस्ट्री उठा लो, सचिन तेंदुलकर, वीरेंद्र सहवाग, कपिल देव, सो ये सारे के सारे क्या थे बेसिकली इंपॉर्टेंट। नहीं मैम रिकॉर्डिंग है 10 मिनट बस। So this, this news is related to the hall of fame. अब हॉल ऑफ फेम में क्या है कि क्रिकेटर्स जो रिनोड क्रिकेटर्स होते हैं उनके नेम इनमें ऐड किए जाते हैं। सो रिसेंटली 3 क्रिकेटर्स के नाम इनमें ऐड किए गए हैं। इनका नाम क्या है? पहला नाम वीरेंद्र सहवाग, वीरेंद्र सहवाग जी को यहाँ पे ऐड किया गया। दूसरा डी सिल्वा, डी सिल्वा को इन यहाँ पे ऐड किया गया, और तीसरे हैं डियाना एजुलीजी। सो इन तीनों के नाम जानना आपके लिए जरूरी है। तीनों के नाम जानना क्यों जरूरी है? क्योंकि इन तीनों के नाम हॉल ऑफ फेम में ऐड किए गए हैं, तो ये बहुत ज़्यादा न्यूज़ बनती है। इस, इस न्यूज़ पे स्टार मार्क कर लिया जाए, स्टार मार्क कर लिया जाए इस न्यूज़ में कि ये न्यूज़ बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट। हो, आप, आप पे क्या कैसा क्वेश्चन आएगा ये कि हॉल ऑफ फेम में, हॉल ऑफ फेम में कौन से 3 मेंबर्स को अभी चूज किया गया, इन तीनों के बारे में भी पूछ सकते हैं, किसी एक के बारे में भी पूछ सकते हैं। तो फोटो के साथ मैंने यहाँ पे बता दिया आपको वीरेंद्र सहवाग, डी सिल्वा और ए-, और एडुलजी, ठीक है। इन तीनों को यहाँ पे क्या कर दिया गया, ऐड कर दिया गया। So let's move to the next PPT.
ये नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास आता है। यहाँ पे मैं दो स्टार मार्क कर रहा हूँ क्योंकि ये दो न्यूज़ हैं और ये दोनों की दोनों न्यूज़ इंपॉर्टेंट है आपके लिए। और ये दोनों न्यूज़ मैंने लिखी नहीं है बेसिकली, मैं पिक्चर्स के, क्योंकि क्या है कि जो, जो पिक्चर मेमोरी होती है ना वो ज़्यादा के ज़्यादा आपके मेमोरी में लॉन्ग टर्म के लिए रहती है, एज फर्दर आप अगर कोई चीज़ ऐसे पढ़ो तो उससे, ठीक है। अब ये न्यूज़ क्या है कि क्रिकेट ने, बीसीसीआई ने, बीसीसीआई ने अपना जो टाइटल स्पॉन्सर है, टाइटल स्पॉन्सर है उस, उसमें किसको चुना है, मास्टर कार्ड को, मास्टर कार्ड को और आईडीएफसी फर्स्ट बैंक को चुना है। यहाँ पे ये न्यूज़ बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। मैं तो, मैं दोबारा से रिपीट कर रहा हूँ कि ये न्यूज़ इतनी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है ना, ये हर जगह आपको न्यूज़ अभी चल रही है कि मास्टर कार्ड को, मास्टर कार्ड को क्यों, यहाँ पे पहले भारत पे होता था, पहले होता था भारत पे, आप सबको पता है कि भारत पे एक ऐप है भारत पे, पहले ये भारत पे होता था, अब भारत पे को हटा के, भारत पे को हटा के मास्टर कार्ड को क्या कर लिया गया है, यहाँ पे टाइटल स्पॉन्सर बना लिया गया है, ठीक है। आपके पास ऑप्शंस ऐसे आ सकते हैं, कभी ये दोनों ऑप्शन साथ में नहीं आएँगे, आईडीएफसी बैंक और मास्टर कार्ड साथ में नहीं आएँगे, ठीक है। आपके पास आ सकता है भारत पे, पेटीएम, भीम, ऐसे करके आ सकते हैं कि इन मास्टर कार्ड इनमें से किसको टाइटल पार्टनर बनाया है, सो कौन किसको टाइटल बनाया है, भारत पे को। किसने बनाया है, बीसीसीआई ने, ठीक है। बीसीसीआई ने किसको बनाया है, इनको बनाया है अपना क्या, टाइटल पार्टनर। ऐसे ही अगर बैंक की बात की जाए तो HDFC bank, state bank of India, किसी बैंक को नहीं बल्कि आईडीएफसी बैंक को बनाया गया इन्होंने अपना टाइटल पार्टनर। ये क्वेश्चन अपने आप में बहुत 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 ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, राइट। उसके बाद नेक्स्ट पे चलते हैं, नेक्स्ट में चलें। सो मैन एशिया कप हुआ था 2023, उसके विनर कौन है, इंडिया। इंडिया से रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन आए ना, झपक के याद कर लो उस क्वेश्चन को, इंडिया से रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन आए। सो, यहाँ पे मैन एशिया कप 2023 के विनर कौन है, इंडिया। नेक्स्ट हमारे पास आता है कि फर्स्ट वुमेन, फर्स्ट वुमेन कौन बनी है जिन्होंने, यहाँ पे क्या हुआ था कि यहाँ पे दो वुमेन्स अभी हाईलाइट हुए थे अंपायर के रोल में। पहली वुमेन थे वो वुमेन जिन्होंने टी ट्वेंटी इंटरनेशनल क्रिकेट में as a umpire role play किया था। पहली बार ऐसा हुआ था कि मैन क्रिकेट चला हुआ है बट एक वुमेन अंपायर ने आके वहां पे क्या किया हो, अंपायरिंग की हो। और सेम ये हुआ था कहाँ पे, फीफा के टाइम पे हुआ था। सेम ये फीफा के टाइम पे हुआ था कि पहली बार ऐसा हुआ था कि मैन फीफा, जब मैन फीफा के अंदर एक फीमेल ने आके अंपायरिंग की हो। सो ये दो केसेस हैं। ये अभी हम क्रिकेट की न्यूज़ पढ़ रहे हैं तो क्रिकेट में पढ़ लेते हैं कि क्रिकेट में कौन थी वो, किम कोटन, जो कि न्यूजीलैंड के हैं। किम कोटन न्यूजीलैंड के अंपायर, उन्होंने इंटरनेशनल टी ट्वेंटी क्रिकेट में क्या की थी, अंपायरिंग की थी। और ऐसे ही अब हम आगे फुटबॉल में पढ़ेंगे कि फुटबॉल के अंदर भी एक फीमेल अंपायर है जिन्होंने क्या किया था, जर्मनी और, और उसका, अ, क्रिस्टल राइस का, राइस का मैच था, जर्मनी और क्रिस्टल राइस का मैच था, उस मैच के अंदर उन्होंने क्या की थी, अंपायरिंग की थी, राइट। सो यहाँ पे जो क्रिकेट से रिलेटेड अंपायरिंग का क्वेश्चन अगर आपके पास आए, सो किम कोटन नाम है, न्यूजीलैंड के हैं ये, ठीक है। उसके बाद अगला क्वेश्चन हमारे पास आता है हाँ <coughs> अगला क्वेश्चन हमारे पास आ रहा है कि अभी आईपीएल चले हुए हैं ना, सो अभी दो महीने बाद जब जून आएगा तो जून में क्या है कि टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप है। टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप, वी होप कि वर्ल्ड कप तो इंडिया नहीं जीती, बट ये टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप में इंडिया जीते। सो इस टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप के अंदर क्या है कि T T twenty world cup कहाँ पे हो रहा है, ये यूएसए, यूएसए प्लस वेस्ट इंडीज में है ये। सो दिस वर्ल्ड कप ये हो रहा है कि वेस्ट इंडीज और यूएसए में। सो ये वर्ल्ड कप 2026 में कहाँ पे होगा, 2024 में कहाँ पे हो रहा है, जून के अंदर यूएसए और वेस्ट इंडीज में। अब 2026 और 2028 में वर्ल्ड कप कहाँ पे होगा, 2026 में हो रहा है श्रीलंका वर्सेस श्रीलंका में हो रहा है, और कहाँ पे होगा, इंडिया में। सो श्रीलंका और इंडिया 2026 का वर्ल्ड कप होस्ट करवा रहे हैं। ऐसे 2028 का जो टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप कहाँ पे होस्ट होगा, तो ये क्वेश्चन आपके लिए है, इसको देखना, ठीक है। नेक्स्ट हमारे पास है क्रिकेट से रिलेटेड न्यूज, ऑस्ट्रेलिया। सो ऑस्ट्रेलिया ने आईसीसी अंडर 19, जैसे कि ट्वेंटी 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 थ्री में ऑस्ट्रेलिया ने वर्ल्ड कप जीता था 50 ओवर्स ओडीआई का, ऐसी अंडर 19 जो वर्ल्ड कप है 2024 का, इसका टाइटल भी ऑस्ट्रेलिया फोर्थ टाइम जीत चुकी है। सो यहाँ पे चार बार ऑस्ट्रेलिया ऐसा हुआ है कि चार बार ये टाइटल जीत चुके हैं, जैसे कि वर्ल्ड कप छः बार ऑस्ट्रेलिया ने क्या किया था, जीता था, राइट। उसके बाद हमारे पास आईपीएल से रिलेटेड न्यूज़, आईपीएल से रिलेटेड न्यूज़ ये है कि <clears throat> इतिहाद एयरवेज, इतिहाद एयरवेज है जो यूएई, यूएई यूनाइटेड अरब अमीरात, ये सीएसके को स्पॉन्सर कर रही है। वेरियस टीम्स होती है, वेरियस स्पॉन्सर्स होते हैं, तो इस बार क्या है कि जो सीएसके को 2024 में जो स्पॉन्सर कर रही है वो है इतिहाद एयरवेज, जो कि एक दुबई बेस्ड एयरवेज है। और ऐसे ही उनकी जो सीएसके की ब्रांड एम्बेसडर है वो है इस बार कैटरीना कैफ, जो ब्रांड एम्बेसडर है ऑफ सीएसके। अगली क्रिकेट की न्यूज़ है जसप्रीत बुमराह से रिलेटेड। जसप्रीत बुमराह पहले ऐसे बॉलर बने हैं इंडियन बॉलर जो तीनों फॉर्मेट में, तीनों फॉर्मेट मतलब कि T twenty format, test format and ODI format, तीनों फॉर्मेट के अंदर जसप्रीत बुमराह एक पहले ऐसे इंडियन बने हैं जो तीनों फॉर्मेट में फर्स्ट पोजीशन पे है, टॉप की है। ऐसा पहले कभी नहीं हुआ है। या तो ऐसा होता है कि ये बॉलर टेस्ट क्रिकेट में अच्छा है, ये बॉलर ओडीआई में अच्छा है, बट जसप्रीत बुमराह पहले ऐसे बॉलर है जो तीनों फॉर्मेट में, in T twenty, in world cup and in in T twenty, in ODI and in test में, तीनों में क्या है, ये टॉप पे हैं। नेक्स्ट न्यूज़ आती है यहाँ पे आईपीएल से रिलेटेड ऑल्सो। आईपीएल में इस बार आईपीएल को कौन स्पॉन्सर कर रहा है, टाटा। सो टाटा ग्रुप है इस बार जो आईपीएल को क्या कर रहे हैं, स्पॉन्सर कर रहे हैं इस बार। उसके बाद आती है थर्ड और ये लास्ट न्यूज़ है related to cricket. So cricket से रिलेटेड न्यूज़ है कि 2023 में क्या हुआ था कि पहली ट्रांसजेंडर क्रिकेटर जिन्होंने इंटरनेशनल लेवल पे क्रिकेट खेला था, उनका नाम है डैनियली मैखे। ऑल्दो बाद में ए, कमेटी बैठी थी, जिस कमेटी के हिसाब से क्या हुआ था कि इनको बोला गया था कि आप रिटायर ले लो, रिटायरमेंट ले लो, क्योंकि ट्रांसजेंडर्स को अलाउड नहीं किया गया क्रिकेट खेलने के लिए। बट इन्होंने एक इंटरनेशनल मैच खेला है अपना और इनका नाम है डैनियली मैखे।
सो अब तक टेनिस की न्यूज़ हमने देख ली है, क्रिकेट से रिलेटेड न्यूज़ देख लिया, एंड थर्ड और आज की लास्ट टॉपिक है न्यूज़ का फुटबॉल। फुटबॉल से रिलेटेड जो दो तीन न्यूज़ इंपॉर्टेंट है वो देख लेते हैं, ठीक है, फिर क्लास को वाइंड अप करते हैं। सो फुटबॉल से रिलेटेड जो यहाँ पे न्यूज़ आ रही है, यहाँ पे सबसे पहली फीफा, फीफा की तरफ से एक स्कीम चलती है, फीफा डेवलपमेंट स्कीम चलती है, फीफा फंड करती है उस स्कीम को, और उस स्कीम से रिलेटेड ही इंडिया में क्या हो रहा है कि इंडिया के अंदर ऑल इंडिया फुटबॉल फेडरेशन की तरफ से ओडिशा भुवनेश्वर में यहाँ पे इनागुरेट करवा रहे हैं। ये कोच का नाम है अर्सेन वेंगनर। अर्सेन वेंगनर क्या कर रहे हैं, इनागुरेट करवा रहे हैं ऑल इंडिया फुटबॉल फेडरेशन को, अकेडमी को, कहाँ पे, भुवनेश्वर ओडिशा के अंदर। और ये एक स्कीम के अंदर सारा का सारा काम हो रहा है जो एक फीफा की स्कीम है। सेकंड, दुरंत कप किसने जीता? सो दुरंत कप 2023 जीतने वाली टीम का नाम है मोहन बगान। एग्जाम में ये भी आ सकता है कि बेसिकली दुरंत कप कौन से स्पोर्ट्स से रिलेटेड है, ये पहले भी क्वेश्चन आया हुआ है, सो ये याद रखना दैट दुरंत कप जो है वो क्रिकेट से या टेनिस से रिलेटेड नहीं है, Durand cup is related to football, तो फुटबॉल से रिलेटेड है। और दुरंत कप 2023 कौन सी टीम जीती है? Mohun Bagan. Next current affair हमारे पास है यहाँ पे लुअन मेसी, जो मेसी जो अर्जेंटीना के प्लेयर है, मेसी को एक अवार्ड मिला है Laureus sports sportsman of the year 2023 awards मिला है। यही नहीं, इनको अभी जब 2022 में जो फीफा हुआ था उस फीफा के अंदर जो एक अवार्ड होता है बैलोन डीओ अवार्ड, बैलोन डीओर अवार्ड होता है, सब maximum number of Ballon d'Or awards किसको मिले हुए हैं? सबसे मैक्सिमम नंबर मेसी को मिले हैं। मेसी के पास 8 अवार्ड्स हैं ऐसे। फीफा से रिलेटेड एक इंपॉर्टेंट न्यूज़ है वो कवर कर लेते हैं, राइट, क्योंकि अगर मेसी की बात हो ही गई है, मेसी को अभी तो स्पोर्ट्समैनशिप वाला वो अवार्ड मिला है 2023 में, बट जो कि फीफा से रिलेटेड न्यूज़ है इंपॉर्टेंट वो देख लेते हैं कि फीफा से रिलेटेड एक न्यूज़ है कि फीफा 2022 में अभी हुआ था, 2022 में फीफा हुआ था। जो 2022 में फीफा हुआ ये हुआ था सऊदी अरेबिया में, ये हुआ था सॉरी कतर में। 2022 वाला फीफा कतर में हुआ था, इसको जीतने वाली टीम थी अर्जेंटीना, इसको जीतने वाली टीम थी अर्जेंटीना। अर्जेंटीना का मैच फ्रांस के अगेंस्ट हुआ था, अगेंस्ट फ्रांस हुआ था, ठीक है। यहाँ पे जो इनका सबसे बेस्ट अवार्ड होता है ना वो होता है बैलोन डीओर अवार्ड, इनका बेस्ट अवार्ड होता है बैलोन डीओर अवार्ड, बैलोन डीओर।
ये जो अवार्ड होता है इसमें जो बेस्ट फुटबॉलर होता है उसको सोने की बॉल मिलती है। एक बॉल होती है फुटबॉल जो, जो कि एक गोल्ड की बनी होती है, तो इनको एक सोने की बॉल मिलती है, गोल्ड की बनी हुई बॉल। ये जो बॉल मिलती है इनको, वो आठ बॉल्स हैं मेसी के पास। मैक्सिमम नंबर ऑफ टाइम्स वो बॉल कौन जीते हुए हैं? लियोनेल मेसी, सबसे मैक्सिमम नंबर ऑफ बार, ठीक है। ये हो गया 22 से रिलेटेड। अब जो फीफा 2026 में अब होगा, ये होस्ट करवाएँगे, ये कौन कौन सी कंट्रीज होस्ट करवा रही हैं? यूएस, मैक्सिको और हमारी कनाडा। हमारी तो क्या ही है कनाडा। यूएस, मैक्सिको और कनाडा, ये तीन कंट्रीज है जो कि इसको होस्ट करवा रही है। फीफा से रिलेटेड ये न्यूज़ मोर देन इनफ है आपके लिए जानने के लिए, ठीक है। और अगर हम पीपीटी पे वापस आते हैं, सो पीपीटी पे भी मैंने यही लिखा है मेसी के बारे में। लास्ट क्वेश्चन यही था हमारा कि FIFA world cup 2026 will be in, कहाँ पे होगा वो? यूएसए, मैक्सिको और कनाडा में होगा, ठीक है। आज की लास्ट न्यूज़ देख लेते हैं हम। जैसे कि मैंने बताया था कि जो क्रिकेट था, क्रिकेट के अंदर जो न्यूजीलैंड, न्यूज-, न्यूजीलैंड से जो अंपायर, जो क्रिकेट के अंदर टी ट्वेंटी इंटरनेशनल में पहली बार ऐसा हुआ था कि फीमेल अंपायर ने क्या की थी, अंपायरिंग की थी। ऐसा ही फीफा के अंदर भी हुआ था कि पहली बार फर्स्ट वुमेन जो हुई थी जिन्होंने अंपायर किया था man FIFA world cup match को, उनका नाम था स्टेफनी फ्रेपर्ड, ये नाम याद रखना। और याद रखना अगर फीमेल, फर्स्ट फीमेल अंपायर की बात क्रिकेट से रिलेटेड हो तो वहाँ पे कॉटन न्यूजीलैंड की है, उनका नाम याद रखना। और अगर वो रिलेटेड टू फुटबॉल हो तो यहाँ पे स्टेफी फ्रेपर्ड का नाम याद रखना, ठीक है। इनका मैच हुआ था जर्मनी और कोस्टा रिका के खिलाफ, उस मैच में ये थी। ऑल्दो ये, ये क्वेश्चन तो मैच गेम में नहीं पूछा जाएगा, राइट। Thank you. क्लास खत्म होने से पहले लास्ट में मुझे अभी याद आया कि बेसिकली दो करंट अफेयर और ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, उन करंट अफेयर्स को लिख लो, क्लास को वाइंड अप करते हैं। लास्ट में जो करंट अफेयर है वो लिख लो यहाँ पे कि एक ऑनलाइन गेमिंग अकेडमी है, एक ऑनलाइन, सॉरी, एक ऑनलाइन गेमिंग अकेडमी है, अकेडमी है, एक ऑनलाइन गेमिंग अकेडमी है। ये ऑनलाइन गेमिंग अकेडमी मध्य प्रदेश में ओपन हो रही है। मध्य प्रदेश के अंदर पहली बार ऐसा हो रहा है पूरे इंडिया के अंदर, मध्य प्रदेश के अंदर क्या हो रहा है, एक ऑनलाइन गेमिंग अकेडमी ओपन हो रही है। और एक और लास्ट न्यूज़ याद रख लो कि जो इंटरकॉन्टिनेंटल फुटबॉल का कप है उसे इंडिया ने जीत लिया है। इंटरकॉन्टिनेंटल, इंटरकॉन्टिनेंटल फुटबॉल का कप जो है वो किसने जीत लिया, इंडिया ने जीत लिया, राइट। सो आई होप आज की क्लास आपको समझ आई हो, and I am very sorry for the inconvenience that you have faced during the class, ठीक है। और कल की क्लास को हम ऐसे ही स्टार्ट करेंगे एक अच्छे नए टॉपिक के साथ। कल में भी हम सोच रहे हैं कि हम कल अवार्ड्स कर लें, ten to fifteen minutes of class में अवार्ड्स को खत्म कर लेते हैं, right. So have a good day, stay safe, stay healthy, good bye.